हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं कि डिफरेंस क्या होता है एलिमेंट में, molecule में और compound में। तो सबसे पहले एलिमेंट, जैसे कि दिख रहा है, each element is a unique atom made of proton, neutron and electrons. तो हर एक एलिमेंट जो है एक अपने आप में यूनिक एटम से बना हुआ है और एटम के अंदर क्या होता है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन्स। फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन का जो एलिमेंट है वो ऑक्सीजन एटम से बना है। आयरन का जो एलिमेंट है, आयरन जो एलिमेंट है वो आयरन एटम से बना है, एफ ई एटम से, ठीक है। नेक्स्ट है molecule और compound. इन दोनों का डिफरेंस जानना ज़्यादा ज़रूरी है कि molecule और compound में क्या डिफरेंस होता है। तो वो दोनों molecule और compound जो है टू और मोर एटम से मिलके बने होते हैं, पर फ़र्क क्या है वो हम देखेंगे। तो molecule में क्या होता है, टू और मोर एटम बॉन्डेड हैं केमिकली टुगेदर, बट ये जो टू और मोर एटम है ये सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी। जैसे कि एच टू ओ में हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन है और ओजोन में खाली ऑक्सीजन है। तो एटम्स जो हैं जिनसे molecule बना हुआ है वो डिफरेंट और सेम दोनों हो सकते हैं, ठीक है। अगर वो सेम है तो उसे हम कहते हैं molecule ऑफ एलिमेंट, और अगर वो डिफरेंट है तो कहते हैं molecule ऑफ compound. तो compound वही होता है जो टू और मोर डिफरेंट एलिमेंट से बना हुआ है, ठीक है। तो compound जो है वो molecule है, बट सारे molecule compound नहीं है, क्योंकि जिसमें डिफरेंट एटम होंगे वो compound है, वो molecule नहीं है। पर जिसमें सेम एटम होंगे वो molecule भी है, और जिसमें डिफरेंट एटम होंगे वो भी molecule है, ठीक है। तो हम एक्सरसाइज करते हैं थोड़ी। ये दिया हुआ है इस फिगर में ए यू गोल्ड, गोल्ड क्या है, ये एक एलिमेंट है। नेक्स्ट है मीथेन सी एच फोर। अब ये डिफरेंट एटम से बना हुआ है, टू और मोर एटम है बट वो डिफरेंट है, तो ये molecule तो होगा ही, लेकिन मेन ये compound है एक, क्योंकि डिफरेंट एटम से बना हुआ है। Molecule इसलिए क्योंकि दो और दो से ज़्यादा एटम है तो वो molecule ही कहलाएगा। नेक्स्ट है एन टू। अभी नाइट्रोजन के दो एटम से मिलकर बना हुआ है बट वो सेम है, तो ये compound नहीं है, ये है एक molecule. आई होप आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.